फ्रेंड्स, आज आपके सामने दो फ़ोन रखा हुआ है। एक फ़ोन के डिस्प्ले पे देख सकते हो, यहाँ पे फिंगरप्रिंट का ऑप्शन दिया हुआ है। मैं इसको खोलना चाहूँ तो यहाँ पे अपना जो है फिंगर दूंगा और ये जो है खुल जा रहा है। वही दूसरा फ़ोन है, दूसरे फ़ोन के डिस्प्ले पे कोई भी फिंगरप्रिंट नहीं लगा हुआ है। और आज मैं आपको इस फ़ोन के डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट जो है लगा के दिखाऊंगा। इस फ़ोन के बैक में फिंगरप्रिंट नहीं दिया हुआ है, देन यहाँ पे साइड में फिंगरप्रिंट दिया हुआ है। तो साइड में तो हम सटाएंगे तो यहाँ पे फिंगरप्रिंट हमारा काम जो है कर जाएगा, लेकिन वही मैं डिस्प्ले पे अगर लगाना चाहूँ तब जो है मैं कैसे लगाऊंगा। तो ये वीडियो अगर आप पूरा देखते हैं तो फ़ोन के डिस्प्ले पे आप फिंगरप्रिंट लॉक लगाना सीख जाएंगे। अगर आपके फ़ोन में पावर बटन में फिंगरप्रिंट दिया हुआ है या बैक में जो है फिंगरप्रिंट दिया हुआ है और डिस्प्ले पे नहीं दिया हुआ है और आप चाहते हैं कि डिस्प्ले पे मैं लगाऊं तो आप आसानी से लगा सकते हैं। जैसे इस फ़ोन के डिस्प्ले पे लगा हुआ है ना और ये काम करता है, ठीक उसी तरह से इस फ़ोन के डिस्प्ले पे भी लगेगा और ये काम भी जो है करेगा। तो ये कैसे काम करेगा जानने के लिए आपको वीडियो शुरू से लेके अंत तक देखना होगा। चलिए वीडियो स्टार्ट जो है करते हैं और आपको बताते हैं वो खुफिया ट्रिक जिसके बारे में आप लोग नहीं जानते हैं। आप लोग फ़ोन मार्केट से खरीद कर ले आते हैं, ठीक है, और उसके डिस्प्ले पे आपको फिंगरप्रिंट नहीं रहता है क्योंकि वो सस्ता फ़ोन रहता है। ज़्यादा महंगा फ़ोन रहेगा तो डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट देता है, लेकिन सस्ता फ़ोन के डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट नहीं देता है। मेरे पास भी बहुत सारा सस्ता फ़ोन है और उस पर जो है डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लॉक नहीं दिया हुआ है। मैं परेशान हूँ कि कैसे जो है डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लगाऊंगा। तो कोई नहीं, आप ये पूरा वीडियो देखिए, डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लगाना जो है आप सीख जाओगे, ठीक है। बहुत सारा ऐसा महंगा भी फ़ोन है जिसके डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट नहीं दिया हुआ है और बहुत सारा लोग लगाना भी नहीं जानते हैं, तो कैसे लगाओगे चलिए बताते हैं। वीडियो को लाइक नहीं किए तो यहाँ से लाइक कर दीजिए, शेयर पे टच करके दोस्तों के साथ इसको फेसबुक व्हाट्सएप पे शेयर कर दीजिए, ठीक है। चैनल सब्सक्राइब नहीं किए तो कर लीजिए। नीचे कमेंट बॉक्स में आपके पास किस कंपनी का फ़ोन है उस कंपनी का नाम लिख के आप लोग भेज दीजिए। अब आइए वीडियो में आगे बढ़ते हैं, बताते हैं कि डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट आप कैसे लगाओगे। तो उसके लिए क्या करना है, फ़ोन के सेटिंग में जाना है। आपके फ़ोन में जहाँ भी सेटिंग का आइकन दिख रहा है, सेटिंग वाला आइकन पे टच कीजिए, उसके सेटिंग में चले जाओगे। सेटिंग में आने के बाद आपको नीचे ऑप्शन मिलेगा लॉक स्क्रीन का। ये लॉक स्क्रीन वाला ऑप्शन पे टच करोगे ना तो आपको यहाँ पे लॉक स्क्रीन का ऑप्शन मिलेगा पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का। इसके ऊपर जाओगे तो आपको यहाँ पे स्क्रीन लॉक, फिंगरप्रिंट लॉक और फेस लॉक का ऑप्शन मिलेगा। अब आप बोलोगे कि यार तुम्हारे फ़ोन में तो फिंगरप्रिंट लॉक दिया हुआ है, तो अगर मैं इसको ऑन करूँ तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या बता रहा है, पैटर्न पिन पासवर्ड। मैं यहाँ पे पैटर्न जो है चूज करता हूँ, ठीक है। देखिए तीन सेकंड के बाद पैटर्न जो है बनाने का ऑप्शन आएगा, तो यहाँ पे मैं पैटर्न बनाता हूँ। ये रहा मेरा पैटर्न सिंपल सा जो हर कोई बना के रखता है। और फिर से कन्फर्म करने के लिए बोल रहा है तो फिर से मैं कन्फर्म कर देता हूँ। ये मेरा पैटर्न हो गया। लेकिन मैं फिंगरप्रिंट लगाऊँ तो कहाँ से लगाऊंगा बताइए आप लोग। यहाँ पे बता रहा है कि ऐड योर फिंगर, तो यहाँ पे ये फिंगरप्रिंट जो है हम ऐड कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये तो मेरे पावर बटन में जो है फिंगरप्रिंट लगेगा। अब ये पावर बटन में फिंगरप्रिंट लगेगा तो डिस्प्ले पे मैं कैसे लगाऊंगा? तो डिस्प्ले पे लगाने के लिए आपको क्या करना है, बैक आना है, इसको स्टार्ट नहीं करना है। आपको क्या करना है, अपना फेस लॉक स्टार्ट करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे अपना फेस जो है देके स्टार्ट करना है। मैं यहाँ पे फेस देके जो है फेस लॉक स्टार्ट जो है कर लेता हूँ। ये देखिए फेस लगाने का ऑप्शन आया और यहाँ पे मैं अपना फेस दूंगा, फेस दे दिया, फेस लॉक लगा लिया, डन पे टच कर दिया। अब मैं बैक आऊँगा, यहाँ पे स्क्रीन लॉक फेस लॉक चालू है। देर फ़ोन को लॉक करूँ तो अभी भी डिस्प्ले पे कोई फिंगर लॉक नहीं आया हुआ है। और फिंगर लॉक लगाना है हमें डिस्प्ले पे, तो आपको क्या करना है, बैक आना है। बैक आने के बाद आपको यहाँ पे एक थीम्स का ऑप्शन मिलेगा जिसके ऊपर आपको टच करना है। थीम्स के ऑप्शन पर टच करोगे तो थीम्स आ जाएगा। तो आपको क्या करना है, होम वाला ऑप्शन पे टच करना है। ऊपर आपको थीम्स का ऑप्शन दिखेगा जहाँ पे टच करना है और यहाँ पे आपको क्या करना है, L O V E love लिख के जो है सर्च करना है। लव लिख के सर्च करोगे तो बहुत सारा थीम जो है आपको देखने के लिए मिलेगा। देन नीचे आओगे, नीचे आओगे तो आपको और भी सारा थीम जो है देखने के लिए मिलेगा। तो जो थीम हम ढूंढे हैं उस थीम का नाम है मूनलाइट DWM19। ये नाम लिख के आप लोग सर्च करोगे तो ये नाम लिख के जैसे ही सर्च करोगे ना तो वो जो है थीम आपको यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा। नीचे जाओगे तो और भी सारा थीम जो है आपको फिंगरप्रिंट वाला जो है देखने के लिए मिलेगा। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे आप ये भी लिख के सर्च कर सकते हैं सैमसंग 8, ये भी लिख के आप सर्च कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, इस थीम को डाउनलोड कर लेना है। यहाँ पे कस्टमाइज का ऑप्शन आता है, अप्लाई का ऑप्शन आता है, क्योंकि ये मेरे फ़ोन में पहले से डाउनलोड है, ठीक है। अगर आपके फ़ोन में डाउनलोड नहीं होगा तो जैसे ही किसी थीम के ऊपर टच करोगे तो यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन जो है देगा। तो आपको क्या करना है, उस थीम को डाउनलोड आपको कर लेना है, ठीक है। डाउनलोड करने के बाद कस्टमाइज वाला ऑप्शन पर टच करना है और ये सब पे टिक जो है लगा रहेगा। तो आपको क्या करना है, ये सब पर से जो है टिक आपको हटा देना है, ठीक है। सिर्फ लॉक स्क्रीन के ऊपर टिक लगा के रखना है और अप्लाई जो है कर देना है। ये अप्लाई हो गया। अब देखिए ये अप्लाई हो गया। अब आपको बैक जो है आ जाना है। बैक आओगे तो ये जो है थोड़ा देर अप्लाई लेगा। उसके बाद जैसे ही आप फ़ोन पे लॉक लगाओगे तो देखोगे तो डिस्प्ले पे आपको जो है फिंगरप्रिंट लॉक जो है देखने के लिए मिलेगा। देन यहाँ पे होल्ड करके थोड़ा देर ये जो है स्कैन करेगा। उसके बाद जो आपके फिंगर से आपका फ़ोन जो है यहाँ पे खुलना स्टार्ट हो जाएगा। आप देख सकते हैं दोनों फ़ोन के डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लगा हुआ है। मैं इसको खोलना चाहूँ तो इसको भी खोल सकता हूँ, इसको खोलना चाहूँ तो इसको भी खोल सकता हूँ। यहाँ पे खुल जाएगा और फेस लॉक से भी जो है ये काम करेगा। और दूसरे व्यक्ति कोई देखेगा तो उसको लगेगा कि यार ये अपने फ़ोन में फिंगरप्रिंट लगा के रखा हुआ है। तो आपको यहाँ पे साइड में फिंगरप्रिंट दिया हुआ है तो आपको साइड में ना लगा के आप डिस्प्ले पे लगा सकते हैं। आप डिस्प्ले पे फिंगरप्रिंट लॉक जो है अपना सेट कर सकते हैं। देख सकते हैं यहाँ पे आसानी से जो है फिंगरप्रिंट लग भी गया है हमारे फ़ोन के डिस्प्ले पे और यहाँ पे थोड़ा देर रखते हैं तो ये डिस्प्ले पे रखने के बाद जो है ये खुल भी जाता है। तो इस तरह से आप फ़ोन डिस्प्ले पे अपने अंगूठे का फिंगरप्रिंट लॉक जो है लगा सकते हैं। गाइस वीडियो कैसा लगा, वीडियो से कोई सवाल है नीचे बता सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।